हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel MS ITI job पर। और मैं आप लोगों के साथ फिर से जुड़ चुका हूं एक नए कैंपस रिक्वायरमेंट के साथ। और एक कैंपस रिक्वायरमेंट जो है टाटा मोटर्स पंतनगर की तरफ से जो है ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिसमें 18 से 28 साल के कैंडिडेट जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें ITI pass out candidate eligible रहने वाले हैं। सैलरी बेनिफिट की अगर बात करें तो बारह हज़ार पर मंथ जो है सैलरी आपको दी जाएगी और इसका ड्यूटी आवर्स जो रहेगा आपका आठ घंटे का रहने वाला है। तो इसमें जो है गेट से भर्ती चल रही है, तो अप्रैल मई जून महीने के किसी भी सोमवार और गुरुवार को जो है आप गेट नंबर छः से जाके ज्वाइनिंग ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आप लोग को बताते हैं कि इसमें क्या क्राइटेरिया है और क्या एज लिमिट और क्या क्वालिफिकेशंस रहने वाले हैं और इसकी भर्ती प्रक्रिया कब तक चलेगी। तो सारा इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं नोटिफिकेशन। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो स्टार्ट करते हैं, बताते हैं इस कैंपस रिक्वायरमेंट के बारे में। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं टाटा मोटर्स में जो है ये रिक्वायरमेंट निकाला जा चुका है, जिसका जॉब लोकेशन आपका रहने वाला है वो पंतनगर रहने वाला है। तो इसमें ITI पास आउट और अपेयरिंग दोनों के लिए जो है भर्ती प्रक्रिया रहने वाली है। तो इसमें मंडे और थर्सडे को जो है ये भर्ती प्रक्रिया जो है चलाई जाएगी। तो ITI ट्रेनिंग के तहत पे जो है आपको रखा जाएगा, ट्रेनिंग बेसिस पे ये बारह मंथ जो है कंपनी आपको रखेगी, उसके बाद जो है आपको टर्मिनेट कर दिया जाएगा। तो इसमें जो है दो जॉब क्राइटेरिया की अगर बात कर लें तो इसमें जो है एज लिमिट रहने वाला है वो अट्ठारह से अट्ठाईस साल के कैंडिडेट जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं एक सात उन्नीस सौ चौरानवे से इकतीस पाँच दो हज़ार चार के कैंडिडेट जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इतना एज लिमिट रहना चाहिए आपका। और इसमें दसवीं पास के साथ साथ आपका ITI होना अनिवार्य है। तो ITI आप चाहे सीबीएसई बोर्ड से पास आउट हो या आईसीएसई बोर्ड से पास आउट हो, दोनों लोग इसमें एलिजिबल रहेंगे। और ITI ट्रेड की अगर बात करें तो एनसीवीटी और एससीवीटी टाइप जो है दोनों इसमें रहने वाले हैं। और ट्रेड की अगर बात करें तो इसमें ट्रेड जो आपका रहेगा वो fitter, MMV, diesel mechanic, welder, turner, machinist, painter, SMV, electrician और उसके बाद COE, automobile fitting, welding, fabrication, production, manufacturing, electrical. तो इतने ट्रेड इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। और सीओई कैंडिडेट जो हैं ट्रेड के, उनका कम से कम डेढ़ साल का ITI कंप्लीट होना चाहिए और मैक्सिमम उनके पास जो है एक साल का मार्कशीट जो है फर्स्ट सेमेस्टर का मार्कशीट उनके पास होना अनिवार्य है इसमें। तो इतने इसमें एलिजिबिलिटी रखी गई है। और जो भी कैंडिडेट इसमें पास आउट होंगे उनको जो है जॉब जो है पंतनगर में दिया जाएगा। तो इसमें जो है आपका हायर एजुकेशन वाले कैंडिडेट जो है इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, जिनके पास जो है टेक्निकल क्वालिफिकेशन इसमें जिनके पास जो है ITI से अधिक है वो लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। ये जो है भर्ती प्रक्रिया ओनली ITI कैंडिडेट के लिए रहने वाला है। और इंटरव्यू और मेडिकल चेकअप की बात कर रहे हैं तो आपका ये जो है टाटा मोटर्स पंतनगर में जो है कराया जाएगा और इसके लिए जो है कोई भी अलाउंस आपको नहीं देने होंगे। तो जो लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे तो मैं उनको बता दूं कि अगर वो लोग पहले से टाटा मोटर्स पंतनगर में अगर इंटरव्यू दे चुके हैं तो वो लोग जो है इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, वो लोग इसमें भाग नहीं ले सकते इस कैंपस रिक्वायरमेंट में। और सैलरी बेनिफिट की अगर बात करें तो बारह हज़ार पर मंथ जो है सैलरी आपको दिया जाएगा। और इसमें जो है आपका एसआई जो है आपका काटा जाएगा जीरो दशमलव सात पाँच परसेंट। और इसमें कैंटीन की व्यवस्था में आप लोग देख सकते हैं tea, snack, lunch, dinner during working hours जो है आपको दिया जाएगा। और इसके लिए जो है आपको सत्तर रुपये जो है पर मंथ जो है आपको सैलरी बेनिफिट से काटी जाएगी। और ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था आपको दी जाएगी, जिसके लिए चार सौ पचास रुपये जो है आपकी कटौती की जाएगी सैलरी से। और कंपनी बस जो है लगभग तीस किलोमीटर एरिया में जो है आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। और उसके बाद जो है इसमें आपका यूनिफॉर्म टू पे स्पेयर पार्ट जो है यूनिफॉर्म और एक स्पेयर पार्ट जो है सेफ्टी शूज जो है आपको दिया जाएगा। और इसमें वीकली ऑफ रहेगा, संडे आठ घंटे का वर्किंग हाउस रहेगा। और इसमें जो है हॉलीडे आपका कंपनी के अकॉर्डिंग आपको दी जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनके पास जो है डॉक्यूमेंट जो रहना चाहिए वो हाई स्कूल का मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों आपके पास होना चाहिए, ITI मार्कशीट और जो है ITI final appear candidate required admit card भी लेके जा सकते हैं। तो इसमें ITI मार्कशीट जो लोग पास हैं और जो लोग अपेयरिंग में है वो एडमिट कार्ड या रिसीविंग लेटर लेके जो है इस कैंपस में, इस रिक्वायरमेंट में भाग ले सकते हैं। टू पासपोर्ट साइज जो है फ़ोटो आपका रहने वाला है और उसके बाद रेड बैक बैकग्राउंड आपका होना चाहिए फ़ोटो पे। और गवर्नमेंट आईडी प्रूफ की अगर बात करें तो driver licence, PAN card, Aadhaar card, voter ID, passport आपको कोई पास जो है इसमें से आपको एक जो है होना अनिवार्य है। और पैन कार्ड जो है इसमें एप्लीकेशन नॉलेजमेंट रिसिप्ट कंपलसरी, तो इसमें आपका लिख रखा है कि पैन कार्ड जो है आपका कंपलसरी है इसमें और आधार कार्ड, तो दो इसमें डॉक्यूमेंट आपको कंपलसरी है। अगर कोई नहीं भी होगा तो चल जाएगा, लेकिन पैन कार्ड आधार कार्ड इसमें होना अनिवार्य है। तो आप लोग देख सकते हैं नीचे आपको मेंशन कर रखा है कि सभी इच्छुक उम्मीदवार नीचे दिए गए पते पर अप्रैल, मई व जून 2022 माह के किसी भी सोमवार और गुरुवार को सुबह आठ बजे गेट नंबर छः पर उपस्थित होकर जो है इसमें सिलेक्शन ले सकते हैं, ज्वाइनिंग ले सकते हैं। अगर इस कैंपस से रिलेटेड, इस रिक्वायरमेंट से रिलेटेड आप कोई भी क्यूरी करना चाहते हैं, इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो आपको कॉन्टैक्ट नंबर नीचे आपको प्रोवाइड कर रखा है टाटा मोटर्स की तरफ से, तो आप लोग इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है ये टाटा मोटर्स की तरफ से ही जारी किया गया है, आप लोग नीचे देख भी सकते हैं। टाटा मोटर लिमिटेड पंतनगर की कंपनी रहने वाली है। तो सारा जो डिटेल्स मैं आपको इसमें एक वन बाई वन करके जो है आपको मैं बता दिया। अगर फिर भी आपको कोई डाउट्स है तो आप जो कमेंट कर सकते हैं, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। तो, तो जो भी नोटिफिकेशन चढ़ाया जाए तो वीडियो आप लोग पूरा देखें ताकि बाद में कोई भी आपके डाउट मन में ना रह पाए। तो दोस्तों आप लोग जाके इस रिक्वायरमेंट में भाग लीजिए। इसका रिक्वायरमेंट जो है गेट से चल रहा है, गेट नंबर छः पे आपको पंतनगर टाटा मोटर्स पे जाके इसमें भाग लेना पड़ेगा। तो आप लोग जाके इसमें भाग लीजिए और ऐसे ही लेटेस्ट कैंपस और रिक्वायरमेंट के लिए प्लीज़ एक हम एक बार हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमेशा हम जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन जो है आपको इस चैनल पे लेके आते रहते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और लाइक शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों हम फिर मिलेंगे एक नए कैंपस रिक्वायरमेंट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।